राज्य सरकार ने प्रदेश में उचित मूल्य के दुकानदारों की आय में वृद्धि के लिए Rajasthan खाद्यान्न एवं अन्य आवश्यक पदार्थ अधिनियम के प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए उचित मूल्य की दुकानों पर ई मित्र केंद्र स्थापित करने के आदेश जारी किए हैं। इसके लिए उचित मूल्य दुकानदारों को स्वयं के स्तर पर सूचना एवं प्रौद्योगिकी और संचार विभाग द्वारा निर्धारित प्रारूप में आवेदन करना होगा। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री रमेश चंद मीना ने बताया कि उचित मूल्य के दुकानदार को ई मित्र कियोस्क के संचालन के दौरान निर्धारित शर्तों और मापदंडों की पूर्ण पालना करनी होगी। उचित मूल्य दुकानदारों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली एवं राशन वितरण का कार्य बाधित नहीं हो, इसका भी पूरा ध्यान रखना होगा। साथ ही मंत्री ने बताया कि राशन डीलर को ई मित्र केंद्र स्थापित करने में किसी भी प्रकार की वित्तीय, तकनीकी या अन्य कोई सहायता नहीं दी जाएगी। उचित मूल्य दुकानदार द्वारा निर्धारित की गई शर्तों की पालना नहीं करने पर नियमानुसार लाइसेंस निरस्त कर दिया जाएगा।